हिट एंड रन के नए कानून को ले करके लगातार कुछ न कुछ अपडेट हो रहा है बश चालकों में लगातार जो गुसा है वो बरकरार है और बश चालकोंने 17 जनवरी को कुछ बड़ा करने की भी प्लानिंग कर रखी है आखिर क्या करने वाले हैं बस शालक सत्रा जन्वरी को और लखनों में क्या कुछ होने वाला है पुरे प्रदेश पे क्या असर पड़ेगा यही जानने के लिए जम आ गए हैं मान सिंग और इसे पूछते हैं कि अब बस शालकों की क्या आगे की योजना है और सत्रा तारीकों क्या बड़ा होने वाला है आपका भबो स्वागत है धन्यवाद मेडम एक्चुली मैं हिट और रन केस में बहुत सी ब्रातिया फैली हुई हैं जो कि सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि उन चीजों को इस पश्ट करे किलियर करे कम से कम हमारे जो चालक भाई है जो कि एक तो पहले से ही इस स्थिति में है कि हमारा विभाग इनको आठ हजार दस 12,000 में इसे काम ले रहा है उस वेतन में एक तो पहले से ही इनका परिवार के भरन पोसल नहीं हो पा रहा है पेट नहीं चल पा रहा तो यह अच्छी सिच्छा कैसे अपने बच्चों को दे पाएंगे और उनका भवी से कैसे उज्वल कर पाएंगे इस पर तो किसी प्रकार की चिंता ना प्रदेश सरकार को है ना हमारे परिवाहन निगम के बैठे वे टेली कोठी के उच्छे दिकारियों को है उसके बाद जो यह काला कानून लागू किया जा रहा है जिसको विस्तार से अभी तक पब्लिक नहीं किया गया है कि इसमें क्या है कैसे लगेगा जो सा साल की सजा है वो तो चालक को ही बहन करना पड़ेगा उसको भुगतना पड़ेगा सजा लेकिन ऐसी स्थितियां कम से कम यह इसपश्ट किया जाए प्रदेश सरकार की तरब से परिवाहन निगम मुख्याले की तरब से या केंद्री केंद्र में बैठी सरकार का यह दायतु बनता है क्योंकि कानून उन्होंने बनाया है तो उन्हें यह इसपश्ट करना चाहिए कि इस कानून में हम क्या क्या चीजे ला रहे हैं जिस पे चालक पे क्या आसर पड़ेगा लेकिन अगर यह कानून लाग हो गया हमारे किसी भाई किसे कोई दुरगटना हो गई तो उस हमारे पास क्या सात लाग रुपिया है नहीं है और सात लाग रुपिया को छोड़के यदि हमने सात लाग रुपिया जुर्माना नहीं भरा हमारा कोई चालक भाई जेल चला गया दस साल की सजा का प्रावधान है उसमें उस दस साल के अंदर इनके परिवार का इनके बच् कानून के बाद कैसी कैसी विपतियां पढ़ेंगी यह सरकार को पहले सोच लेना चाहिए कुछ विचार भी मर्स कर लेना चाहिए यह मजदूर से भी नीचे स्रेणी में आते है मैडम मैं आपको बता दूँ जो राज सरकार का आदेश है कि कम से कम नियुंतम बेतन इनका 24,000 ह होना चाहिए हमारे पूरे परिवाहन निगम में किसी भी चालक का 24,000 रुपई वेता नहीं है रेगुलर को छोड़ दिया जाए और रेगुलर हमारे यहां सिर्फ और सिर्फ 6% है जैसा कि पूर्व से भी जो कानून लागू था उसमें भी सजा का प्रावधान है लेकिन उ उनके परिवार का भर पोसर्ट होता रहता था लेकिन इन सब इस कानून में सब स्यuvre terski को इस मश्त नहीं किया गया है तो हम अभी उस स्येFF में हैं कि हम क्या करें क्या ना करें अभी इस teeth पर हम लोग विचार कर रहे हैं डीपो डीपो जाकर छेतर छेतर जाकर इस प्रकार स उससे पहले कि हम लोग कोई बड़ा अंदोलन की गोसना करें उससे पहले यदि सरकार हमें उसका कोई जियो जो नया कानून इन्हों ने लागू किया उसका कोई जियो हमें दे दें जिससे हम यह समझ सकें कि क्या यह हमारे हित में है या हित में है एक शिकायत दर्ज हुई मु इस्टेंड कि ये तो संविदया का आदमी है अभी मैं इसकी संविदया समाप्त कराऊंगा नौकरी खाऊंगा इसकी लेकिन जब मैंने उसकी गहन परताल किया तो उसमें यह निकल किया आया कि यह जो मुखमंत्री पोर्टल पर शिकायत की गई शिकायत का नंबर जो है वो 2013 क चोथे महने में इस नंबर से शिकायत की गई थी उस नंबर का दुर्पियों करके आज की डेट में 2024 के तीन तारीक को उस शिकायत के नंबर को दर्ज करके एक करमचारी पर कारवाई कर दी जा रही है जिसके लिए मैं तीन तारीक से लेकर आज तक निरंतर मैं पत्रा चार कर तो ऐसी और जानकारिक जुड़े मेरे साथ मैं लखनो से अंजरी सिंग राजपूत लोकल 18